Audio Jungle.
दोस्तों नमस्कार, बहुत स्वागत है। मध्य प्रदेश के सरकारी स्कूलों पर शैक्षणिक सत्र 2024-25 पर शेष रिक्त पदों के विरुद्ध अतिथि शिक्षकों के नए आवेदन की प्रक्रिया शुरू करने संबंधी DPI लोक शिक्षण भोपाल की तरफ से नया आदेश जारी कर दिया गया है। यह कंप्लीट प्रक्रिया किस प्रकार से रहने वाली है, साथ ही अतिथि शिक्षकों के स्कोर कार्ड में नए नंबर ऐड करने का भी यहां पर जिक्र किया गया है। ये तमाम प्रक्रिया पूरा होगा और अतिथि शिक्षकों का नया आवेदन 5 तारीख के आसपास से होगा। हालांकि इस आदेश में 4 तारीख से ही बताया हुआ है। यह आदेश बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को बिना बढ़ाए हुए पूरा देखिएगा और हर एक बिंदु को अच्छे से समझ।
यहाँ पर आपको कंप्लीट आदेश दिखाएंगे। इम्पोर्टेंट आदेश है, लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश गौतम नगर भोपाल की तरफ से जारी हुआ है। 2/9/2024 का आदेश है और यह आदेश शैक्षणिक सत्र 2024-25 पर अतिथि शिक्षक जो नए और पुराने दोनों ही तरह के अतिथि शिक्षक हैं, स्कूलों पर अतिथि शिक्षकों की ज्वाइनिंग, नियुक्तियां, भर्तियों से संबंधित आदेश और तमाम तरह के नए निर्देशों के साथ जारी किया गया है। प्रति के रूप में यह आदेश श्री विनय पांडे जो कि उप संचालक है MPSEDC IT भवन अरेरा हिल्स भोपाल के लिए जारी किया गया है। यानी JFMS portal, जिस पोर्टल से अतिथि शिक्षकों की सभी प्रकार के काम, स्कोर कार्ड वगैरह जो भी संशोधन होते हैं या फिर नए आवेदन की जो प्रक्रिया होती है, तो उसके एवज में JFMS portal को अपडेट करने और प्रक्रिया के नियम को बताया हुआ है। यह देखेंगे विषय में अतिथि शिक्षक पोर्टल यानी JFMS के संबंध में संदर्भ लिया हुआ है। संचालनालय के द्वारा 27/8/2024 को पत्र जारी करके इनको बताया गया था। लेकिन यहाँ पर आप आगे देखेंगे, संदर्भित पत्र में अतिथि शिक्षकों के स्कोर कार्ड में संशोधन एवं दिनांक 28/8/2024 से शेष रिक्तियों के विरुद्ध आवेदकों हेतु शाला विकल्प चयन की कार्यवाही प्रारंभ करने यानी नए आवेदन ऑनलाइन करने हेतु अनुरोध किया गया था, किंतु उक्त कार्यवाही आज दिनांक तक आरंभ नहीं हो सकी है। अतः कृपया प्रथमतः अतिथि शिक्षकों के संदर्भित पत्रानुसार संशोधित स्कोर कार्ड जारी करते हुए, यानी देखिए यहाँ पर आप देखेंगे कि स्कोर कार्ड में जो 25 नंबर अतिथि शिक्षकों के हट गए थे वो 25 अंक की जगह नए नंबर जुड़ेंगे। यहाँ पर वही चीज बताया हुआ है, इस वाली लाइन को अच्छे से समझिएगा। यहाँ पर कृपया प्रथमतः अतिथि शिक्षकों के संदर्भित पत्रानुसार संशोधित स्कोर कार्ड जारी करते हुए, यानी ये जो 27/8/2024 को लोक शिक्षण की तरफ से लेटर इनको दिया गया था उस लेटर में तमाम तरह के मतलब कितने नंबर उसमें ऐड करने हैं, नियम हैं, तो उसके अनुसार यहाँ पर शैक्षणिक सत्र 2024-25 में शेष नवीन रिक्तियों के विरुद्ध दिनांक 4/9/2024 से आवेदकों हेतु JFMS portal पर शाला विकल्प चयन की सुविधा तत्काल प्रारंभ की जाए ताकि इसके अतिरिक्त नियमानुसार कार्रवाई करने का कष्ट करें। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि जो नए आवेदन है वो 4/9/2024 से होने की यहाँ पर बात की गई है। 4 सितंबर 2024 से नए कैंडिडेट JFMS portal के माध्यम से ऑनलाइन जहां पर पद रिक्त हैं उन रिक्त पदों के विरुद्ध अतिथि शिक्षक के रूप में चॉइस फिलिंग करेंगे। पहला बिंदु यहाँ पर दिया है, अतिथि शिक्षक पोर्टल को एजुकेशन पोर्टल के साथ रिक्ति अपडेशन को डायनेमिक किया जाए। यानी जो JFMS portal है और मध्य प्रदेश का एजुकेशन पोर्टल है उनको दोनों को कनेक्ट करना है रिक्तियों का अपडेशन ताकि सटीक हो जाए। दूसरा है, विद्यालय में नियमित शिक्षक की पदस्थापना होने के उपरांत संबंधित पैनल की रिक्ति के विरुद्ध कार्यरत अतिथि शिक्षक को पोर्टल से ऑटो रिलीव की सुविधा उपलब्ध कराई जाए। यानी अभी तक लगभग आधे अतिथि शिक्षक जो ज्वाइन हुए थे पुराने वाले, वह नियमित शिक्षकों के आने के कारण बाहर हो गए हैं, लेकिन उनका नाम पोर्टल पर दिख रहा है, तो उनको ऑटो रिलीव यानी जैसे ही नियमित शिक्षक आता है कार्यरत अतिथि शिक्षक वहां से ऑटो रिलीव हो जाए। साथ ही आगे बताया है कि अतिथि शिक्षक पोर्टल से ऑटो रिलीव किए गए अतिथि शिक्षकों की माहवार संभागवार रिपोर्ट एडमिन लॉगिन पर उपलब्ध कराई जाए। यानी इसको जानकारी के रूप में मांगा गया है कि पुराने अतिथि शिक्षक जो ज्वाइन हो गए थे वो कितनी संख्या में हटाए जा चुके हैं स्कूलों से, हो सकता है उनको अतिरिक्त लाभ दिया जाए, हालांकि इसके लिए यहाँ पर आगे आपको देखना पड़ेगा। साथ ही आगे बताया है कि पूर्व सत्र में कार्यरत अतिथि शिक्षक जिनकी पोर्टल पर किसी भी कारणवश ज्वाइनिंग नहीं हो सकी है, ऐसे आवेदकों को चॉइस फिलिंग का मौका दिया जाए। तो यहाँ पर आप देखेंगे पूर्व सत्र में कार्यरत जो अतिथि शिक्षक हैं उनको नए कैंडिडेटों के साथ चॉइस फिलिंग का मौका मिलेगा। साथ ही अगला बताया है कि शाला विकल्प का चयन में पत्र नंबर 2013 दिनांक 4/7/2019 की कंडिका 3.1.2 के अंतर्गत आने वाले आवेदकों को अवसर नहीं दिया जाए। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो ये 3.1.2 का जो 2019 का नियम है ये 30% रिजल्ट से संबंधित है। यानी जिस अतिथि शिक्षक के 30% रिजल्ट 2023-24 के शैक्षणिक सत्र पर आया है उनको ऑनलाइन रूप से चॉइस फिलिंग में हिस्सा लेने के लिए अपात्र घोषित किया जाएगा, यानी वह ऑनलाइन चॉइस नहीं कर पाएंगे, यानी वह अतिथि शिक्षक नहीं बन पाएंगे। साथ ही आगे बताया कि वर्तमान में अतिथि शिक्षकों को पोर्टल पर प्रदर्शित समस्याओं का निराकरण अभी तक नहीं हुआ है।
अतः प्रदर्शित GFMS portal पर समस्याओं का निराकरण किया जाए और नियमानुसार अपडेशन की बिंदुवार कार्रवाई की जाए। तो यहाँ पर देखिए जो समस्याएं हैं उसके लिए भी यहाँ पर बताया हुआ है। पहला बताया हुआ है, यहाँ पर आप देखेंगे कि अतिथि शिक्षक को पोर्टल पर ज्वाइनिंग रिक्वेस्ट करने में त्रुटि अगर प्रदर्शित हो रही है, जैसे कि यहाँ पर यूजर नेम एक दिया हुआ है और डाइस कोड बताया हुआ है, इसमें माह अप्रैल तक कार्य किया है, किंतु पोर्टल पर मैसेज प्रदर्शित हो रहा है कि आपको सत्र 2024-25 में ज्वाइनिंग की अनुमति नहीं है। यदि पुराना अतिथि शिक्षक है, पद भी रिक्त है, ज्वाइनिंग नहीं मिल रही है, तो इस समस्या का निराकरण करना है। दूसरा भी यहाँ पर बताया है कि अतिथि शिक्षक द्वारा ज्वाइनिंग रिक्वेस्ट करने के उपरांत शाला प्रभारी के लॉगिन पर रिक्वेस्ट प्रदर्शित नहीं हो रही है, जैसे यहाँ पर यूजर नेम बताया है और डाइस कोड बताया है। साथ ही तीसरा समस्या है कि अतिथि शिक्षक यूजर नेम यहाँ पर बताया है, विद्यालय का डाइस कोड बताया है और इसमें आप देखेंगे इसमें कार्य किया है, किंतु विद्यालय डाइस कोड में ज्वाइनिंग रिक्वेस्ट प्रदर्शित हो रही है। अन्य आवेदकों को इस प्रकार की समस्या पोर्टल पर आ रही है। तो यहाँ पर देखिए एक एक एग्जाम्पल तक के उस तरह की समस्याएं जो भी आ रही हैं उनका सुधार किया जाए। कुछ ऐसे भी कैंडिडेट हैं जिनको इस तरह की समस्याएं हैं, जैसे कि यूजर नेम जो है यहाँ पर और SS1 गणित वर्ग 1 गणित अतिथि शिक्षक हैं, लेकिन भौतिक शास्त्र में ज्वाइनिंग उनकी प्रदर्शित हो रही है और विद्यालय का डाइस कोड बताया है ताकि वो चेक कर सकें। साथ ही अगला है आवेदक का यूजर नेम और विद्यालय का डाइस कोड में लॉन्ग टर्म रिक्त के विरुद्ध कार्य किया है, किंतु पोर्टल पर मैसेज प्रदर्शित हो रहा है कि आपके द्वारा लॉन्ग टर्म रिक्ति के विरुद्ध विगत सत्र में कार्य नहीं किया गया है। साथ ही आगे यहाँ पर आप देखेंगे कि 6 नंबर में विगत सत्र में कार्यरत अतिथि शिक्षकों हेतु आगामी आदेश तक पोर्टल प्रारंभ किया जाए। विगत सत्र में कार्यरत अतिथि शिक्षकों हेतु आगामी आदेश तक पोर्टल प्रारंभ किया जाए, यानी पुराने वाले जो हैं उनके लिए अभी पोर्टल जो है ज्वाइनिंग कराने संबंधी अपडेशन के बाद होगा। इस वाली जो 6 नंबर बिंदु है इंपॉर्टेंट है पुरानों के लिए। अगला है कि विगत सत्र में SS2 IT में जो अतिथि शिक्षकों का पोर्टल पर SS3 IT में ज्वाइनिंग करने की सुविधा उपलब्ध कराई जाए, यानी SS2 IT में जो थे उनको SS3 वर्ग 3 अतिथि शिक्षक के रूप में इस सत्र में जो मानदेय है और जो नियुक्ति है होने के लिए यहाँ पर करने के लिए कहा गया है। साथ ही अतिथि शिक्षक यूजर नेम और eKYC करने में डुप्लीकेट की वैल्यू तकनीकी त्रुटि प्राप्त हो रही है, जबकि आवेदक द्वारा यूजर पर eKYC की जा रही है। उक्त समस्या अन्य आवेदकों को भी पोर्टल प्रदर्शित हो रही है। साथ ही आगे बताया है कि सत्र 2024-25 में आवेदकों द्वारा GFMS portal पर दर्ज रिक्वेस्ट की रिपोर्ट में रिजेक्ट प्रकरण और शाला प्रभारी स्तर पर लंबित प्रकरणों की रिपोर्ट की सूची, जिसमें विद्यालय का नाम और डाइस कोड, आवेदक का नाम और पैनल का नाम सहित उपलब्ध कराई जाए। ये तमाम तरह की परेशानियां जो हो रही हैं, उपयुक्त अनुसार सुविधा GFMS portal पर शीघ्र उपलब्ध कराने का कष्ट करें। आयुक्त के द्वारा अनुमोदित आदेश है और कामना आचार्य जो कि अपर संचालक लोक शिक्षण मध्य प्रदेश 2 सितंबर 2024 को आदेश जारी किया गया है। और तमाम संबंधित अधिकारी कर्मचारियों को भेज दिया गया है। तो यहाँ पर मुझे उम्मीद है कि सभी तरह के आपके सवाल थे और उनके जवाब इस आदेश से मिल गए होंगे। जो पुराने हैं और जो नए हैं, कब से होंगे, ये बहुत सारे सवाल थे, उन सभी के यहाँ पर जवाब मिल चुके हैं। अगर आपके कहीं भी दिक्कत है एक बार वीडियो देखिएगा, नहीं तो कमेंट करिएगा, समय मिलेगा उसका उत्तर आपको बताएंगे। चैनल पर नए हैं तो निवेदन है सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर देंगे। मिलेंगे अगले वीडियो पर नए आदेश के साथ। धन्यवाद।